सर नमस्ते, मेरा नाम मेघराज इंगड़ा नोखा बीकानेर से हूँ सर। और हम राजीव गांधी युवा मित्र आज अड़सठ दिन से सर शहीद स्मारक जयपुर में धरना दे रखा है और अभी तक सरकार ने, अभी सरकार का कोई प्रतिनिधित्व है यहाँ नहीं आया है। और हमारा सरकार से एक ही निवेदन है कि हमें बहाल कर दीजिए सर। और अभी आचार संहिता जल्दी लगने वाली है तो हम ये चाहते हैं कि आचार संहिता से पहले पहले हमारा, हमारी बहाली हो जाए। और हम मतलब कहने का है कि आगे लोकसभा चुनाव आ रहे हैं तो लोकसभा चुनाव में हम ये बोल रहे हैं कि भी अभी बहाली हो जाएगी तो बहुत अच्छा है, सरकार का शुक्रिया है। नहीं तो हम आने वाले लोकसभा चुनाव में हम हर पूरे राजस्थान के अंदर हर ब्लॉक से हर जगह से दस पंद्रह दस पंद्रह हर ब्लॉक वाइज ये युवा मित्र हैं, तो हम पुरजोर से जहाँ भी सरकार का नुमाइंदा या जो लोकसभा प्रत्याशी आएगा उनका हम पुरजोर से विरोध करेंगे और काला झंडा दिखाएंगे। अगर हमें कर देती है तो हम उनका साथ और समर्थन देंगे कि जहाँ भी आएगा तो हम उनका समर्थन भी देंगे, उनका सपोर्ट करेंगे। और सरकार की जैसा मतलब सरकार की योजना होगी, जैसे पहले पिछली सरकार ने योजना जो योजनाएं थी उनका हमने प्रचार प्रसार किया है, अंतिम छोर पर बैठे उस व्यक्ति तक हम हर योजनाओं को वो वहाँ तक पहुँचाया, चाहे सरकार राजस्थान सरकार की योजनाएं थी, चाहे भारत सरकार की योजनाएं थी, उस योजनाओं को अंतिम छोर पर, जैसे मान लो कई दूर दराज क्षेत्र में रहते हैं, ढाणियों में रहते हैं, वहाँ तक उनको योजनाओं का पता नहीं होता है, वहाँ जाकर उन योजनाओं को बताया और पात्र व्यक्तियों को हमने उस योजनाओं की और लाभ दिलाया। तो हम आगे भी हम विश्वास दिलाते हैं सरकार को, अगर हमें बहाली कर दी जाएगी तो हम पूर्ण विश्वास के साथ कहते हैं कि ये राजस्थान सरकार और भारत सरकार की योजनाओं की मतलब योजनाओं का प्रचार प्रसार करेंगे और लोगों लोगों को लाभ दिलाएंगे।
अड़सठ दिन से हम शहीद स्मारक पर धरना प्रदर्शन दे रहे हैं और सरकार से हमने काफ़ी हाथ जोड़े, निवेदन करे, नाना प्रकार के हम सम, समस्त प्रकार से जो भी उनसे निवेदन करना वो कर चुके हैं और थक हार के हम यहाँ बैठे हुए हुए हैं, फिर भी हम थकने वाले नहीं हैं। सरकार को हम स्पष्ट कहना चाहते हैं कि आचार संहिता कभी भी लगो, हमसे उसे कोई लेना देना लगी, लेकिन हमें को हमारा रोजगार से मतलब है। आज या कल कुछ भी करके हमें हमारा रोजगार दे दे, अन्यथा सरकार आने वाले लोकसभा चुनाव में हमारी चेतावनी समझे कि आपको लोकसभा चुनाव में जो आप सपने देख रहे हो ना, वो आपके साकार होने वाले नहीं है। क्योंकि जो युवा मित्र है ना, वो लोगों से दिल से जुड़े हुए हैं, क्योंकि उन्होंने केंद्र की सरकार की, जो मोदी सरकार की जो योजना है ना, उन योजनाओं को लोगों तक पहुंचाया है और उनसे लोग काफ़ी जुड़े हुए हैं। आज भी लोग याद करते हैं कि आप आइए भाई साहब और हमारे को कुछ योजना आई है तो बताइए, लेकिन हम उनको बोलते हैं कि हम यहाँ पर दो महीने से भूखे प्यासे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं हमारी नौकरी के लिए, तो हम इतने दुखी है। तो वो वो बोल रहे हैं कि आप लोगों ने इतना हमारा सहयोग किया है जनता के लिए, केंद्र सरकार की योजना और राज्य सरकार की योजना को लाकर, तो हम भी आपके साथ खड़े हैं। तो स्पष्ट मैं कह देना चाहता हूँ सरकार को कि सरकार हमें कुछ भी करके हमारी बहाली करे या वो नाम चेंज करे या कुछ भी करे, हम युवाओं को रोजगार दे, हमें हमारे रोजगार से मतलब है। फिर सरकार जिस प्रकार से लेना चाहे, जिस प्रकार से काम देना चाहे, हम वो काम करने को तैयार है। और हमें आचार संहिता से पहले हमें रोजगार दे दे, अन्यथा हम आपको निवेदन भी कर रहे हैं, अभी भी निवेदन कर रहे हैं, जैसा सरकार चाहेंगी वैसा हम काम करेंगे। हमें किसी पार्टी पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं है। जो अपवाद रूप में जो बातें फैलाई गई थी वो सारी झूठे हैं। आज आपको भी पता है, पूर्ण रूप से स्पष्ट हो चुकी है कि भाई जो लोग राजनीति से जुड़े हुए लोग हैं वो कोई राजनीति से नहीं जुड़े हुए हैं, वो अपने पेट की लड़ाई या लड़ रहे हैं। और वो गरीब परिवार, किसान परिवार से लोग हैं, वो कई दिनों से भूखे प्यासे यहाँ बैठे हैं, उनकी स्थिति खराब है। आज हमारे पांच भाई किरोड़ीमल जी की किरोड़ी जो, जो हमारे बाबा है, किरोड़ी बाबा है, उनके यहाँ पर अनशन पे बैठे हुए हैं। उनकी स्थिति इतनी खराब हो चुकी है कि वो कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो मैं सरकार को कहना चाहता हूँ स्पष्ट रूप से, क्यों क्यों वो अनशन में बैठे हुए, भूखे प्यासे बैठे हुए, कल कुछ भी हो जाता है तो वो सरकार की जिम्मेदारी रहेंगी। और राजकुमार भाई एक शहीद हुआ है और उन भाइयों में से कुछ भी हो गया ना तो ये देश आपको कभी माफ नहीं करेगा, ये युवा कभी आपको माफ नहीं करेगा, क्योंकि ये युवा आप ही के, आप ही के बच्चे हैं। तो उन पे दया करिए सरकार और कुछ भी करके इनको रोजगार दे और अनशन पे बैठे हुए उनको ध्यान दे, कहीं भी कुछ भी हो सकता है। धन्यवाद, हमें बस रोजगार दे प्लीज।
हम अड़सठ दिनों से बैठे हैं यहाँ पे, हम कितना परेशान हो रहे हैं, अपना घर बार छोड़ के आए हैं, ठीक है। हमारे बच्चे भी हैं, उनको भी संभालना पड़ता है, हम हमारी पढ़ाई भी करनी होती है। हम दो साल हो गए हमें हमारा टाइम ख़राब करते हुए। हमने सोचा है कि ये सरकार, उन्होंने आश्वासन दिया है कि हम वापस आएंगे तो ये योजनाओं को बंद नहीं करेंगे, लेकिन उन्होंने बंद कर दिया और एक तरीके से उन्होंने हमारे साथ नाइंसाफ़ी की है उनको बंद करके। और उन्होंने बोला कि जो योजना है यथावत चलेगी। इस, इसी वजह से हमने उनका साथ दिया इलेक्शन में कि चलो ठीक है, हमारे साथ अच्छा ही होगा, लेकिन उन्होंने हमें ना निराश किया है कि बोला योजना बंद नहीं करेंगे, योजना बंद कर दी तो हमारे साथ तो गलत ही हुआ है ना, युवाओं के साथ गलत हुआ है। तो हम तो यही चाहते हैं कि सरकार से कि वो हमें यथावत रखे और नाम चेंज कर दे। अगर उनको कोई प्रॉब्लम है नाम से तो हमें तो रोज़गार चाहिए और हमें किसी से कोई मतलब नहीं है। किसी जब तक हमें रोज़गार नहीं मिल जाता तब तक हम यहीं रहेंगे, चाहे आचार संहिता लगो चाहे ना लगो, हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़े। यहाँ से अगर बंद कर देंगे ना तो हम और कहीं हमारी, हमारे तरीके से करेंगे, क्योंकि जैसे मैं ब्यावर से हूँ, ठीक है, तो वहाँ हमने प्रचार प्रसार, योजनाओं का प्रचार प्रसार किया तो लोग सभी हमें जानते हैं, ठीक है, तो वो जानते हैं तो उनको कुछ, उनको कुछ तो असर पड़ेगा, हम कुछ बोलेंगे तो। वो तो अभी भी हमें फ़ोन करके बुलाते हैं कि भाई आप हमारी हेल्प करो, लेकिन हम करें कैसे, क्योंकि हम यहाँ बैठे हैं। तो हमारा तो यही है कि जैसे हम पहले प्रचार प्रसार कर रहे थे योजनाओं का, तो वैसे अभी भी करें। बस यही है सरकार से कि हमें यथावत रखे और हमें रोज़गार दे।